हेलो गाइस, स्वागत है आपका Amrita cuisine में। मैं आज आपके साथ मूंग दाल की बहुत ही healthy, tasty, केवल 10 मिनट में बनने वाली recipe share कर रही हूँ। ये सभी को पसंद आएगा। आप इसे बच्चों को lunch box में दे सकते हैं, बड़ों को breakfast में दे सकते हैं। तो एक बार ज़रूर TRAI कीजिए। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगेगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए recipe बनाना हम शुरू करते हैं। हमें एक कटोरी मूंग दाल को दो तीन घंटा पहले ही भिगो देना है। ये दो तीन घंटे में ना अच्छे से भीग कर तैयार हो जाता है। लगभग ये सौ ग्राम मूंग दाल है। देख सकते हैं इस कटोरी से मैं एक कटोरी मूंग दाल को डाली थी। अच्छे से भीगने के बाद हमें इसे दो तीन पानी अच्छे से वॉश कर लेना है। देख सकते हैं इसका पानी एकदम क्लियर है, साफ है। और अभी हमें इसे डाल देना है ग्राइंडर जार में और इसे हमें पीसना है। बहुत ज़्यादा पानी हमें बिल्कुल नहीं डालना है, क्योंकि दाल फूला हुआ होता है तो बहुत ज़्यादा अगर पानी डाल दीजिएगा तो पेस्ट जो बनेगा ना वो बहुत ही पतला बन जाएगा, तो उसका इडली जो है ना बहुत ही फ्लफ़ी और बढ़िया नहीं बनेगा। तो हमें इसमें थोड़ा थोड़ा पानी, दो से तीन चम्मच पानी में ही पीस कर तैयार करना है। बहुत ज़्यादा पानी बिल्कुल नहीं डालना है। इसका थिकनेस आप देख सकते हैं, ऐसा थिकनेस होना चाहिए। और एकदम ये बारीक पीसा है, देख सकते हैं एकदम बारीक पीसा हुआ है। तो अभी हमें इसे एक बाउल में निकाल लेना है और इसमें हमें सब्जियां डालना है। आपको जो भी सब्ज़ी पसंद है इसमें डाल सकते हैं, जो नहीं पसंद है उसे स्किप कर सकते हैं। पूरी तरीके से ऑप्शनल है, जो भी आपको पसंद है वो डालिए। तो देख सकते हैं मैं आधा घिसी हुई गाजर डाली हूँ, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ कैप्सिकम और आधा ही मैं बारीक कटा हुआ प्याज डालूंगी। आपके पास जो भी सब्ज़ी हो या जो सब्ज़ी आपको खाना पसंद है उसे इसमें डाल सकते हैं। बच्चों को ना सब्ज़ी खाना बिल्कुल पसंद नहीं होता तो उन्हें इस तरीके से बनाकर खिलाइए। दो बारीक कटा हुआ हरा मिर्च, थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ता। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे होंगे तो हरा मिर्च नहीं डालिएगा, नहीं तो बहुत ज़्यादा तीखा हो जाएगा। आधा चम्मच नमक डाल देना है, आप अपने स्वाद अनुसार डालें। और इन सबको हमें मिक्स कर लेना है और इसमें पानी हमें बिल्कुल नहीं डालना है। देख सकते हैं इसका थिकनेस एकदम परफेक्ट है। अगर बहुत ज़्यादा पतला बना दीजिएगा तो वो फ्लफ़ी बढ़िया इडली बनकर तैयार नहीं होगा। और अभी हमें गैस पे चढ़ा देना है कलछुल को। इसमें डाल देना है एक चम्मच तेल तड़का लगाने के लिए। आधा चम्मच सरसों दाना, आप काला या पीला कोई भी सरसों डाल सकते हैं। इसे हमें अच्छे से क्रैक्स होने देना है। आपके पास कड़ी पत्ता हो तो उसे ज़रूर डालिए। और अभी हमें इसमें तड़का लगा लेना है।
और इसे हमें मिक्स कर लेना है। तो देख सकते हैं, बैटर अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अभी हमें गैस पे चढ़ा देना है कढ़ाई को, जिसमें हमें इसे स्टीम करना है। उसमें पानी डालकर इसे गर्म होने देना है। देख सकते हैं इस तरीके की मैं छोटा छोटा कटोरी ली हूँ। आपके पास अगर बड़ा कटोरी है उसे ले सकते हैं इस तरीके का कटोरी, या प्लेट ले सकते हैं। आपके पास जो भी बर्तन हो उसमें इस इडली को आप बना सकते हैं। और अभी हमें सारे कटोरियों में थोड़ा थोड़ा तेल लगाकर अच्छे से ग्रीस कर लेना है। इस तरीके से देख सकते हैं छोटा छोटा कटोरी में ना एक बार में बहुत सारा इडली बनकर तैयार होता है। और बच्चों को लंच बॉक्स में भी दीजिएगा तो उन्हें देखने में ही बहुत ही अच्छा लगता है। और देख सकते हैं इस तरीके के हमें जाली वाला थाली लेना है। आप चाहे तो इसे स्टैंड पे भी रख सकते हैं। अगर जाली वाला थाली हो तो एक बार में आप बहुत सारा इडली बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर बड़ा कटोरी हो तो इस तरीके से रख कर उसे बना सकते हैं। छोटा कटोरी में थोड़ा ज़्यादा इडली बनकर तैयार होता है। और अभी हमें इसमें डाल देना है आधा इनो। पहले बिल्कुल नहीं डालिएगा, जब हमें इसे स्टीम करने के लिए डालना है ना, उसी टाइम इसमें इनो को डालना है। आधा, लगभग आधा चम्मच है। और इसे हमें मिक्स कर लेना है। और डालने के बाद ना इसे बहुत देर के लिए आप नहीं रखिएगा, नहीं तो सॉफ्ट इडली बिल्कुल नहीं बनेगा। जब बनाना हो आपको ना तभी इनो डालिएगा। और इसे मिक्स करने के बाद तुरंत ही हमें कटोरियों में डालकर पानी भी उधर गर्म हो रहा है तो हमें इसे स्टीम होने के लिए रखना है। तो सारी तैयारी पहले कर लेना है, उसके बाद ही इनो को डालना है। और अभी हमें कटोरियों में बैटर को डाल देना है। थोड़ा थोड़ा स्पेस हमें खाली रहने देना है, क्योंकि जब स्टीम होगा ना तो इडली थोड़ा साइज़ बड़ा होता है। तो देख सकते हैं मैं सारी कटोरियों में बैटर को रख दी हूँ। और अभी हमें जाली वाले थाली को कढ़ाई में रख देना है। उसके बाद कढ़ाई का ढक्कन लगा लेना है। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और इसे हमें 10 मिनट के लिए स्टीम होने देना है। 10 मिनट बाद कढ़ाई का ढक्कन हमें हटाना है। तो देख सकते हैं इडली काफ़ी फूली फूली बनी है। देखिए एकदम क्लियर चाकू निकल रहा है। ये अच्छे से स्टीम हो चुका है। ये काफ़ी सॉफ्ट बनता है। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और थाली को हमें निकाल लेना है और इसे हमें हल्का ठंडा होने देना है। तो देख सकते हैं ये हल्का ठंडा हो चुका है। तो अभी हमें चम्मच से इसे निकालना है। इस तरीके से काफ़ी आसानी से निकल जाता है। साइड से पहले निकालना है। देख सकते हैं बहुत ही आसानी से निकल चुका है। काफ़ी सॉफ्ट, काफ़ी स्पॉन्जी इडली बना है, बहुत ही बढ़िया बना है। मैं आपको तोड़कर भी इसे दिखाऊंगी। सारे इडली को हमें कटोरी से निकाल लेना है।
तो देख सकते हैं सारे इडली कितनी फूली फूली, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही स्पंजी, एकदम सॉफ्ट इडली बना है। आप इसे काफ़ी झटपट बना सकते हैं, बच्चों को भी लंच बॉक्स में दे सकते हैं। बहुत ही healthy है, काफ़ी टेस्टी नाश्ता है, बहुत ही कम टाइम में बनकर ये तैयार हो जाता है। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। आप इसे सांभर, अपनी पसंदीदा चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, सभी को काफ़ी पसंद आएगा। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है, काफ़ी जालीदार, बहुत ही बढ़िया। देख सकते हैं कितना जाली बना हुआ है, इडली तैयार हुआ है। बहुत ही कम टाइम में बनता है, काफ़ी healthy है। तो एक आध बार इस recipe को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। यकीन मानिए अगर एक बार बना लीजिएगा तो बार बार इस recipe को ट्राई कीजिएगा। मैं आपको इसे तोड़कर भी दिखा रही हूँ, बहुत ही सॉफ्ट बना है। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये recipe आपको कैसा लगा, आपके फैमिली वालों को कैसा लगा। Thank you for watching.